देकिन नितीश कुमार जी की जो क्रेडिविल्टी है वो अब देश में बची नहीं है। कॉंग्रेस पार्टी को चाहिए कि पूरे देश में अकेले चुनाव लिड़ने की तैयारी करें। इन बैसाखियों के साहरे इतना बड़ा युद्ध नहीं लड़ा जा सकता है। यह सत्ता की जो शत्रंज है यह पल-पल रंग बदलती है। और मुझे लगता है कि नितीश कुमार इस शत्रंज के बहुत बड़े खिला रही है। प्रिजेब मुझे की खवरूर है। देकिन नितीश कुमार जी की जो क्रीडिविल्टी है वो अब देश में बची नहीं है। और उसके लिए उसके लिए उसके लिए उसके ख़ुद्धार है उसके फैसले जम्मेदार है। उनके फैसले से और उनकी हरकतों से जे डी यू की जो हरकते हैं जे डी यू के नेताओं की जो बाते हैं उनसे ऐसा लगता है कि जो इंडिया गठवंदन नाम की एक नई उमीद विपक्ष को मिल रही थी उस पर बहुत बड़े संकट के बादल मंड़ा रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी को चाहिए कि पूरे देश में अकेले चुनाव लिड़ने की तयारी करें इन बैसाखियों के साहरे इतना बड़ा युद्ध नहीं लड़ा जा सकता है मुझे लगता है कि गंगा में बहुत पानी बह गया है और अब जो है परिंदा उड़ने को तयार है तो उड़ते परिंदों को कौन बांध पाया है कौन रोख पाया है ये सत्ता की जो शत्रंज है ये पलपल रंग बदलती है और मुझे लगता है कि नितीश कुमार इस शत्रंज के बहुत बड़े खिलारी है बहुत बड़े मौसम वैज्यानिक हैं बारिश कब होगी ठंड कब होगी राजनीतिक तुफान कब आएगा यह भाप लेते हैं इसलिए हो सकता है उन्होंने ये सोचा हो कि विपक्ष उन्हें प्रधानमंतरी के पद का कैंडिडेट नहीं बना पा रहा है तो उन्होंने दूसरी रहा पकड़ने का फैसला किया हूँ लेकिन ये सब कुछ उनके फैसले के बाद साफ होगा ग्यान वापी मजज़ित को लेकर एसाई के रिपोर्ट सामने आ गई है जीपियार सर्वेफर एसाई ने कहा कि यहां पर एक बड़ा वब मंदिर उटाचा था इससे पहले यहां मंदिर मज़ित से पहले मंदिर होने का दावा किया है देकि दावे से कुछ नहीं होता है अदालत के फैसले पर डिपेंड करेगा और भारत एक बहुत बड़ा लोक्तंत्र है भारत में एक नियाए पालिका है और नियाए अभी जिन्दा है अदालत के फैसले का इंतिजार करना चाहिए तब तक हलकी और तल्ख बयानवाजियों से बचना चाहिए